Dear students, platform of learning YouTube channel पर हम इस वीडियो में 9th क्लास की गणित सब्जेक्ट की आकलन कार्यपत्रक नंबर 4 को Solution के साथ एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आकलन कार्यपत्रक नंबर 4। सामान्य निर्देश, यह कार्यपत्रक 20 अंक का है। इस कार्यपत्रक में 10 प्रश्न हैं, प्रत्येक प्रश्न के अंक उसके सामने दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 1, x जमा y बराबर है 5 का एक हल ज्ञात कीजिए जो x अक्ष पर स्थित है। तो देखिए x अक्ष पर कौन सा पॉइंट स्थित होगा जब x बराबर है 0, जो y अक्ष पर स्थित है। Y पर 0 का मतलब है, y अक्ष पर स्थित होने का मतलब है कि वहां पर x 0 होगा। तो इसका Solution क्या बनेगा, x बराबर है 0, यदि हम x को 0 रखेंगे तो y कितना आएगा, 5 आएगा। क्वेश्चन नंबर 2, समीकरण पाँच वाई बराबर है 9 को दो चर वाले रैखिक समीकरण के रूप में व्यक्त कीजिए। देखिए अब यहाँ पर इसको दो चर वाले रैखिक समीकरण में बदलना है आपको। तो यहाँ पर आपके पास चर एक है, y दूसरा चर लिखने के लिए आपको इसको 0 से गुना करना पड़ेगा ताकि वो 0 हो जाए। तो 0 गुना x जमा पाँच वाई बराबर है 9। क्वेश्चन नंबर 3, x अक्ष के समानांतर और मूल बिंदु से 2 इकाई ऊपर स्थित एक रेखा का समीकरण लिखिए। देखिए x अक्ष के समानांतर होने का मतलब है x 0 है, उस वाले पॉइंट के ऊपर x 0 रहेगा और मूल बिंदु से 2 इकाई ऊपर का मतलब कि यहाँ पर, अ, y की जो है वो पॉजिटिव वैल्यू है, मतलब y बराबर है 2। तो y बराबर है 2 का समीकरण क्या बनेगा, y माइनस दो बराबर है 0। नाउ क्वेश्चन नंबर 4, जांच कीजिए कि क्या एक माइनस दो समीकरण दो एक्स माइनस वाई बराबर है छः का हल है। तो यहाँ पर आपको x की जगह 1 और y की जगह आपको माइनस दो पुट करना है। पुट कीजिए दो गुना एक माइनस माइनस दो बराबर है छः। देखिए छः आ रहा है, दो एकम दो, यहाँ पर दो लिखिए, गलती से 3 लिखा गया है। दो जमा दो छः के बराबर नहीं है क्योंकि ये कितना आएगा, 4 आएगा, तो यह इसका हल नहीं है। क्वेश्चन नंबर 5, समीकरण दो एक्स जमा वाई बराबर है एक्स जमा पाँच के कोई दो हल लिखिए। देखिए पहले इसको सॉल्व कीजिए, x वालों को एक तरफ रखिए, y वालों को साइड में रखिए। दो एक्स माइनस एक्स जमा वाई बराबर है पाँच, दो तो दो एक्स में से x माइनस होगा तो x बचेगा, x जमा वाई बराबर है पाँच। अब यहाँ पर आपको x की और y की ऐसी वैल्यू रखनी है कि रखने के बाद आंसर कितना आ जाए, 5। तो देखिए पहला हल है 1 और 4, x की जमा x की जगह हम 1 रखेंगे, y की जगह हम 4 रखेंगे, तो 1 जमा 4 बराबर है 5। अगला Solution है 2 और 3, x को हम 2 रखते हैं, y को 3 रखते हैं, तो 2 जमा 3 बराबर है 5। तो इस तरह से इसके बहुत सारे हल हो सकते हैं, आप इसके कोई भी दो हल लिखिए।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः में है, रंगीन कागज का मूल्य एक सफ़ेद कागज के मूल्य के एक तिहाई से सात रुपये अधिक है। इस कथन को दो चरों वाले रैखिक समीकरण में लिखिए। देखिए, क्योंकि यहाँ पर हमें इसको दो चर वाले समीकरण में लिखना है तो हमें दोनों को अलग अलग मान देना पड़ेगा। जैसे हमने मान लिया कि सफ़ेद कागज़ का मूल्य जो है वो एक्स रुपये है और वाई रंगीन कागज़ का मूल्य जो है वो वाई रुपये है। अब हमारे पास यहाँ पर समीकरण दो चर में बन गया, एक्स और वाई। आगे देखिए इसने क्या कहा है, सफ़ेद कागज़ के मूल्य के एक तिहाई से सात अधिक है। तो यहाँ पर सफ़ेद कागज़ का मूल्य कितना है, वाई एक्स रुपये है, तो उसका एक तिहाई मतलब एक्स बटा तीन, उससे सात अधिक है। सात अधिक किसका मूल्य है, रंगीन कागज़ का। तो रंगीन कागज़ में आप सात जमा कीजिए, वाई जमा सात बराबर है एक्स बटा तीन। तीन यहाँ पर ऊपर गुना हो जाएगा तो क्या बनेगा, तीन वाई जमा इक्कीस बराबर है एक्स। एक्स वालों को एक तरफ मतलब चर वालों को एक तरफ रखिए और जिसके साथ चर नहीं है, जिसके साथ वैल्यू नहीं है, जिसके साथ उसको अलग रखिए। तो x माइनस तीन वाई बराबर है इक्कीस। तो इस तरह से हम दो चर वाला समीकरण बना सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सात, बिंदु एक दो को देखते हुए उस रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जिस पर वह बिंदु स्थित है। इस प्रकार के कितने समीकरण हो सकते हैं। अब देखिए, आपको यहाँ पर x की जगह एक और y की जगह दो ये वैल्यू रखनी है और वो राइट साइड के इक्वल आनी चाहिए। जैसे देखिए यहाँ पर हमने मान लो पहली इक्वेशन मान ली है x जमा y बराबर है तीन। यदि हम x की जगह एक और y की जगह दो रखेंगे तो हमारा आंसर तीन आ जाएगा, क्योंकि एक जमा दो बराबर है तीन। अगला समीकरण हमने सोचा माइनस एक्स जमा दो वाई बराबर है तीन, x की जगह एक रखेंगे तो कितना आएगा, माइनस एक जमा दो, y की जगह दो रखेंगे तो, तो दो दूनी चार, तो माइनस एक जमा चार कितना आएगा, तीन के बराबर आएगा। तो इस तरह से हमारे इन एक, एक और दो को देखते हुए बहुत सारे समीकरण बन सकते हैं। तो आखिरी में आंसर यही है कि कई समीकरण हो सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ, समीकरण तीन एक्स माइनस चार जमा बराबर है पाँच वाई को ए एक्स जमा बी वाई जमा सी के रूप में व्यक्त कीजिए। तो देखिए सबसे पहले हमें वाई को उधर लेके जाना पड़ेगा, तीन एक्स माइनस पाँच वाई माइनस चार बराबर है जीरो। यहाँ पर यदि आप इसको इसके साथ कंपेयर करते हैं तो ए कितना आएगा, ए आएगा हमारा तीन, बी कितना आएगा, बी होगा माइनस पाँच और सी कितना होगा हमारा माइनस चार। हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, a जमा b minus c. Value put कीजिए, a की जगह तीन, b की जगह माइनस पाँच और c की जगह माइनस चार। तो तीन माइनस पाँच, ये माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस चार, तो तीन और चार सात माइनस पाँच बराबर है दो। तो a जमा b माइनस सी का मान कितना निकलता है, दो।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नौ, कक्षा नौ के रोहन और रमिता ने कक्षा की सफाई के लिए पच्चीस रुपये जमा करने का निर्णय लिया। इसे दो चर वाले समीकरण में लिखिए, इसका आलेख भी खींचिए। देखिए, आपको पहले ये ध्यान रखना है कि आपको जो समीकरण बनाना है वो एक चर में बनाना है या दो चर में, क्योंकि समीकरण हमें दो चर में बनाना है तो आप सोच लीजिए कि रोहन ने एक्स रुपए जमा कीजिए किए हैं और रमिता ने वाई रुपए जमा किए हैं। अब दोनों ने मिलाकर कितने रुपए जमा किए हैं, पच्चीस रुपए। तो एक्स जमा वाई बराबर है पच्चीस। अब उसने कहा था कि आपको यहाँ पर इसका आलेख बनाना है। आलेख का मतलब आपको इनकी अलग अलग वैल्यू देनी है। यदि हम x को दस मानेंगे तो y कितना आएगा, पंद्रह। यदि हम x को पंद्रह मानेंगे तो y कितना आएगा, दस। यदि हम x को पाँच मानेंगे तो y कितना आएगा, बीस। तो इस तरह से आप तीन चार पॉइंट निकाल लीजिए। तीनों चारों पॉइंट निकालने के बाद आप इसे ग्राफ पर बनाइए। जैसे देखिए x पाँच है तो y बीस है, x दस है तो y पंद्रह है, x पंद्रह है तो y दस है। यदि x पाँच है, x बीस है तो y पाँच है। तो इस तरह से ये आपका ग्राफ बन जाएगा। तो इस तरह से हम किसी भी समीकरण को दो चर वाला या एक चर वाला बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस को देखिए। एक शहर में ऑटो रिक्शा का किराया पहले किलोमीटर के लिए दस रुपये और बाद में तय की गई दूरी के लिए चार रुपये प्रति किलोमीटर लिया जाता है। उपरोक्त कथन को व्यक्त करने के लिए लेखिक समीकरण बनाइए और इस रैखिक समीकरण का आलेख खींचिए। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमें मानना पड़ेगा कि माना कुल दूरी एक्स रुपये है और कुल लागत कितनी है, वाई रुपये। तो पहले किलोमीटर के लिए किराया दस रुपये है और बाद में यदि हम कुछ दूरी तय करते हैं तो उसके लिए किराया कितना है, चार रुपये है। तो यहाँ पर समीकरण क्या बनेगा, y बराबर है दस जमा चार एक्स माइनस एक। तो y बराबर है दस जमा चार एक्स माइनस चार, इसको सॉल्व कीजिए आप, y बराबर है चार एक्स जमा छः। यदि x बराबर है माइनस दो, यहाँ पर हम x की जगह माइनस दो रखेंगे, x बराबर है माइनस दो, y बराबर है माइनस दो। तो देखिए Solution निकालना है हमें। यदि हम x की जगह माइनस दो और y की जगह माइनस दो रखेंगे तो हमारा छः आ जाएगा। उसी तरह से यदि हम x को माइनस एक और y को दो रखेंगे तब भी हमें राइट हैंड साइड के इक्वल वैल्यू प्राप्त होगी। तो इस तरह से आप दो तीन वैल्यू रखकर समीकरण सेटिस्फाई करा सकते हैं। आप इन वैल्यू को ग्राफ पर प्लॉट कीजिए। यहाँ पर x बराबर है, यहाँ पर y बराबर है माइनस दो, यहाँ पर y बराबर है दो और x बराबर है माइनस एक, और यहाँ पर x बराबर है माइनस दो और y बराबर है माइनस दो। तो इस तरह से इस रेखा का समीकरण बनाया जा सकता है। तो स्टूडेंट्स, ये था हमारी असेसमेंट वर्कशीट का पूरा Solution. उम्मीद है आपको ये वर्कशीट अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर भी यदि आपको कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। मैं आपके कमेंट्स का जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। Thanks for watching, have a nice day.